हेलो फ्रेंड्स, हमने हमारे चैप्टर सोलह estimation, जो कि हमारे CAIIB के abm का मॉडल बी का चैप्टर है, उसका हमने थ्योरी पोर्शन कंप्लीट कर लिया है। तो आइए अब हम इसके कुछ न्यूमेरिकल्स देखते हैं। फ्रेंड्स, मैकमिलन के बुक में टोटल चौबीस न्यूमेरिकल दिए हुए हैं और शुरू के ये वन टू सिक्स जो है वो थ्योरी पोर्शन के हैं, तो इनको हम लोग नहीं सॉल्व करेंगे, हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन से देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन से। शुरू करने से पहले फ्रेंड, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप थम्स अप और थम्स डाउन की बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक और डिसलाइक भी कर सकते हैं। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए फ्रेंड, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस करने से जब भी चैनल के ऊपर कोई नई वीडियो अपलोड होगी तो आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलिए सब्सक्राइब करिए जल्दी से और उसके बाद शुरू करते हैं हम लोग हमारा आज का ये चैप्टर। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन से शुरू करेंगे। तो देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि the C C I stadium is considering expanding its seating capacity and needs to know both the average number of people who attend events there and the variability in this number. The following are the attendance in thousand at nine randomly selected sporting events. Find point estimate of the mean and the variance of the population from which the sample was drawn. हमें इसमें पॉइंट एस्टिमेट का मीन निकालना है और वेरिएंस निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं इसको हम लोग कैसे निकालेंगे। ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है। ये हमारे डेटा है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन डेटा हमारे दिए हुए हैं। तो हमारे एन का वैल्यू क्या होगा, नाइन। उसके बाद हमने एक्स का वैल्यू यहाँ पे लिख लिया है सीरियली, एन हमारा नाइन है। तो हम ये नाइन वैल्यूज जो है फ्रेंड उसको पहले ऐड करेंगे। इनका समेशन जो है हमारा आएगा one twenty eight point five. इसका हम मीन निकालेंगे, जिसको कि हम लोग एक्स बार बोलते हैं। एक्स बार का मतलब एक्स का मीन। तो मीन निकालने के लिए हम इसको नाइन से डिवाइड करेंगे, तो one twenty eight point five divided by nine equal to fourteen point two eight. अब हम इसका x minus x mean निकालेंगे। x हमारा ये हो गया, x mean हमारा ये हो गया, तो eight point eight minus fourteen point two eight equal to minus five point four eight, fourteen minus fourteen point two eight equal to minus zero point two eight, twenty one point three minus fourteen point two eight equal to seven point zero two. और इस तरीके से हम लोग जो हमारे नाइन वेरिएबल्स हैं उस सबके वैल्यू निकाल लेंगे।
अब उसके बाद हमारा जो ये वैल्यू आया है हमें निकालना है x minus x mean का स्क्वायर। तो ये हमारा x minus x mean आया है, इसका हम स्क्वायर करेंगे तो फाइव पॉइंट फोर एट का स्क्वायर होगा thirty point zero one, zero point two eight का square zero point zero eight, seven point zero two का square forty nine point three one, six point three eight का square forty point six eight and so on. ऐसे करके हम सारे वेरिएबल्स के स्क्वायर कर लेंगे। उसके बाद इसका हम सम कर लेंगे तो हमारा इन सारे वैल्यूज़ का सम आया one sixty eight point nine six. अब हमारा जो फॉर्मूला था फ्रेंड वेरिएंस ऑफ सैंपल का, वो था sigma x minus x mean का स्क्वायर, मतलब summation of x minus x mean का square divided by n minus one. तो हमारा x minus x square का समेशन कितना आया है one sixty eight point nine six, तो हमने इसको one sixty eight point nine six यहाँ ले लिया। हमारा n nine है तो नाइन में से हम वन माइनस करेंगे, नाइन माइनस वन, तो one sixty eight point nine six divided by eight equal to twenty one point one two is our answer. तो हमें क्या क्या निकालना था फ्रेंड्स, हमें वेरिएंस निकालना था और मीन निकालना था। तो मीन हो गया हमारा ये फोर्टीन पॉइंट टू एट और वेरिएंस हो गया twenty one point one two. अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे eight number question. The pizza shop has developed business by delivering pizza orders promptly. The shop guarantees that pizza will be delivered in thirty minutes or less from the time the order was placed, and if the delivery is late, the pizza is free. The time that it takes to deliver each pizza order that is on time is recorded, and the delivery time for those pizza that are delivered late is recorded as thirty minutes. twelve random entries from the register are listed. यहाँ पे फ्रेंड हमारा एक दो तीन चार पाँच छः छः बारह, ये जो बारह दिया हुआ है, बारह रैंडम एंट्रीज ली गई है रजिस्टर से। और सैंपल कितने का है, सैंपल हमारा बारह का हो गया। तो हमें क्या निकालना है कि find the mean for the sample. तो सैंपल का मीन निकालने के लिए देखिए हम लोग क्या करेंगे, हमारा एन जो है वो बारह हो गया, एक्स की वैल्यू जो दी हुई है यहाँ पे क्वेश्चन में ये वाली, इसको हमने यहाँ पे लिख लिया। लिखने के बाद इन सब का हमने सम कर लिया। सम करने के बाद हमने इसका मीन निकाल लिया। मीन निकालने के बाद चूंकि ये बारह है तो हमने इसको two forty two point seven को बारह से डिवाइड किया तो our mean is twenty point two three, यानी मीन का मतलब है एक्स बार। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा एक्स माइनस एक्स बार। तो एक्स माइनस एक्स बार पंद्रह पॉइंट तीन minus twenty point two three equal to minus four point nine three, twenty nine point five minus twenty point two three equal to plus nine point two seven, thirty point zero Minus twenty point two three equal to nine point seven seven. ऐसे करके हम लोग पूरा x minus x बार का वैल्यू निकाल लिए। नेक्स्ट स्टेप हमारा x minus x बार का हम स्क्वायर करेंगे, तो ये जो वैल्यू आई है इसका हम स्क्वायर कर लेंगे। फोर पॉइंट नाइन थ्री का square twenty four point three zero, nine point two seven का square eighty five point nine three, nine point seven seven का square ninety five point four five. ऐसे करके हम सारा स्क्वायर निकाल लेंगे। उसके बाद इसको ऐड कर लेंगे तो हमारा वैल्यू हुआ six eighty nine point six seven. ये क्या है फ्रेंड, ये हमारा summation of x minus x bar का स्क्वायर है। अब इससे हम वेरिएंस निकालेंगे। वेरिएंस निकालने के लिए हमारा फॉर्मूला है sigma x minus x bar का square divided by n minus one. Sigma हमारा six eighty nine point six seven आया है तो हमने यहाँ पे लिया, एन हमारा बारह था, बारह में से हमने एक माइनस किया तो ग्यारह, इसमें इसको डिवाइड करेंगे तो sixty two point seven zero. अब स्टैंडर्ड डेविएशन फ्रेंड इसका फॉर्मूला होता है, ये हमारे वेरिएंस का हम जब स्क्वायर रूट निकालेंगे तो that is our standard deviation. एक तो ये फॉर्मूला होता है और एक स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला होता है standard error multiplied by root n. तो ये हमारा under root sixty two point seven zero का रूट निकाला हमने तो सेवन पॉइंट नाइन वन। तो हमारा एस्टिमेट टाइम जो है वो हमारा जो मीन है ट्वेंटी पॉइंट टू थ्री, इसमें plus minus seven point nine one is our estimated time. तो twenty point two three mean में हम स्टैंडर्ड डेविएशन को ऐड करेंगे तो twenty point two three plus seven point nine one, twenty point two three minus seven point nine one, तो प्लस करेंगे तो twenty eight point one four, minus करेंगे तो ट्वेल्व पॉइंट थर्टी टू। तो ये हमारा हुआ आंसर। अब नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए फ्रेंड, नाइन नंबर क्वेश्चन है, A meteorologist for a television station would like to report the average rainfall for today on this evening's newscast. The following are the rainfall measurement in inches for today's date for sixteen randomly chosen past years. Determine the sample mean rainfall. Sample mean निकालना सबसे easy है फ्रेंड। हम इन सबको ऐड करके इनका जो नंबर ऑफ वेरिएबल्स है जो कि सिक्सटीन है, ये सोलह डाटा दिए हुए हैं हमारे, तो इन सबको ऐड करके हम सिक्सटीन से डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो मीन है वो निकल कर आ जाएगा सैंपल मीन। तो five point nine divided by sixteen, इन सबको हमने ऐड किया तो हमारा वैल्यू आया फाइव पॉइंट नाइन, उसको सिक्सटीन से डिवाइड किया तो our answer is zero point three six eight seven five. अब क्वेश्चन नंबर टेन देखिए friend. A bank is trying to determine the number of tellers available during the lunch rush on Fridays. The bank has collected data on the numbers of people who entered the bank during the last three months on Fridays from eleven A M to one P M. Using the data below, find point estimates of the mean and standard deviation of the population from which the sample was drawn. हमारा सैंपल ये लिया गया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल बारह सैंपल हमारे लिए गए हैं। तो हमारा एन का वैल्यू हो गया फ्रेंड ट्वेल्व। अभी इन सारे सैंपल को हमने देखिए यहाँ पे ऐसे लिख लिया है जो कि हमारा एक्स का वैल्यू है।
तो इन सबको हमने ऐड किया, तो ऐड करने से हमारा वैल्यू आया थ्री फाइव फाइव नाइन। इसमें हमने x का मीन निकालने के लिए नंबर ऑफ हमारा सैंपल से डिवाइड किया, तो three five five nine divided by twelve equal to two nine six point five eight. अब नेक्स्ट है हमारा, हम इसको इसमें से माइनस करेंगे यानी x minus x बार, तो two forty two minus twenty nine two nine six point five eight equal to fifty four point five eight, two seventy five minus twenty nine six point five eight equal to twenty one point five eight, two eighty nine minus two nine six point five eight equal to seven point five eight. और इस तरीके से फ्रेंड हम लोग हमारा जो बारह सैंपल है उसका हम इस तरीके से निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसका स्क्वायर करेंगे, x minus x mean का स्क्वायर, तो fifty four point five eight का स्क्वायर किया तो two nine seven nine point three four, twenty one point five eight का four six five point eight four, ऐसे करके सारे वैल्यूज हम निकाल लेंगे स्क्वायर करके। उसके बाद इसका हम समेशन करेंगे, तो समेशन हमारा आया one eight two double six point nine two. अब हम इसका वेरिएंस निकालेंगे। वेरिएंस निकालने का हमारा फॉर्मूला है sigma x minus x bar का square divided by n minus one. X minus x bar का हमारा वैल्यू आया है one eight two double six point nine two, हमने ले लिया। सैंपल हमारा टोटल ट्वेल्व था, ट्वेल्व में से हमने वन माइनस किया तो हमारा ग्यारह हुआ। इसको इससे डिवाइड किया तो sixteen sixty point sixty three. अब स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेंगे। स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए हमारा फॉर्मूला है, हम लोग वेरिएंस का अंडर रूट करेंगे तो हमारा एस डी निकल जाएगा। तो इसका जो हमारा यहाँ पे वैल्यू आया variance one six six zero point six three, इसका हम रूट करेंगे तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन का वैल्यू आया फोर्टी पॉइंट सेवन फाइव। तो हमें मीन निकालना था और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना था, तो दोनों हमने निकाल लिया फ्रेंड। तो हमारा मीन हुआ two nine six point five eight और हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन हुआ फोर्टी पॉइंट सेवन फाइव। हम लोग देखेंगे question number eleven. Friends question number eleven जो है सेम उसी तरह से बनेगा जैसे हमने नाइन और टेन बनाया है। तो ये क्वेश्चन को मैं यहाँ स्किप कर रही हूँ क्योंकि इसमें इतना सारा डाटा दिया हुआ है कि इसको कैलकुलेट करने में बहुत टाइम जाएगा। तो इसको अगर आप चाहें तो प्रैक्टिस के लिए आप अपने स्तर पे इसको कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ पे स्किप कर रही हूँ। तो हम अभी देखेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये देखिए हमारा question number twelve. Question number हमारा ट्वेल्व है friends. For a population with a known variance of hundred eighty five, a sample of sixty four individual leads to two hundred seventeen as an estimate of the mean. Find the standard error of the mean, establish an interval estimate that should include the population mean sixty-eight point three percent of the time. अभी फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पॉपुलेशन के लिए वेरिएंस हमारा वन एट्टी फाइव है, सैंपल यानी एन, एन का वैल्यू हमारा सिक्सटी फोर है और मीन टू हंड्रेड सेवनटीन है।
तो वेरिएंस हमने वन एट्टी फाइव लिया, एन हमने सिक्सटी फोर लिया, मीन हमने दो सौ सत्रह लिया। अभी वेरिएंस से अगर हमें एस डी निकालना है तो वेरिएंस का स्क्वायर रूट करेंगे, तो वन एट्टी फाइव का स्क्वायर रूट हमने निकाला तो आया थर्टीन पॉइंट सिक्सटी। अब स्टैंडर्ड एरर का फॉर्मूला होता है friend, standard deviation divided by under root N. तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन यहाँ पे निकला है थर्टीन पॉइंट सिक्स जीरो, तो हमने थर्टीन पॉइंट सिक्स जीरो लिया और हमारा एन जो है सिक्सटी फोर है, तो root sixty four equal to thirteen point sixty divided by root sixty four का हम निकालेंगे तो एट, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट सेवन। अब at sixty eight point three percent interval estimate, sixty eight point three पे फ्रेंड हमारा इंटरवल एस्टिमेट होगा mean plus minus one into S E. ये मैंने आपको बताया था थ्योरी पोर्शन में कि वन हम कहाँ ऐड करेंगे, टू कहाँ ऐड करेंगे और थ्री कहाँ ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं फिर आपको एक बार बता दे रही हूँ, sixty five percent one, ninety five percent two और नाइन्टी नाइन परसेंट थ्री। यही हमारा कॉन्फिडेंस इंटरवल का ये है। सिक्सटी फाइव से लेके नाइन्टी फाइव के बीच में जो भी हमारा परसेंटेज रहेगा उसमें हम स्टैंडर्ड एरर में वन से मल्टीप्लाई करके मीन में ऐड करेंगे। नाइन्टी फाइव से लेके नाइन्टी नाइन तक का जो डेटा रहेगा उसमें हम स्टैंडर्ड एरर में टू से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर मीन में ऐड करेंगे। और नाइन्टी नाइन से ऊपर जो डेटा रहेगा उसमें हम स्टैंडर्ड एरर में थ्री से मल्टीप्लाई करके मीन में ऐड करेंगे। तो यहाँ हमारा सिक्सटी एट पॉइंट थ्री है तो वो हमारा sixty five to ninety five के बीच में आएगा, तो हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे स्टैंडर्ड एरर को, तो हमारा standard error one point seven था, तो वन पॉइंट सेवन में वन से मल्टीप्लाई किया और मीन हमारा दो सौ सत्रह है तो मीन में हम इसको ऐड करेंगे तो हमारा वैल्यू आएगा दो सौ अठारह पॉइंट सात। ठीक उसी तरह एक उसको हम फिर माइनस भी करेंगे, प्लस और माइनस इसलिए करते हैं फ्रेंड क्योंकि हमें एक इंटरवल निकालना होता है कि हमारा जो एस्टिमेट है वो दो सौ पंद्रह पॉइंट थ्री से लेके दो सौ अठारह पॉइंट सेवन के बीच में आएगा, तो इसीलिए इसको हम लोग इंटरवल एस्टिमेट कहते हैं। तो हमारा दो सौ सत्रह minus one point one seven हो गया two two one five point three. तो फ्रेंड हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है यहाँ पे। An undergraduate is interested in purchasing a used T V. She randomly selected hundred twenty-five advertisement and found that the average price of a T V in this sample was rupees three two five zero. She knows that the standard deviation of used T V prices in the city is six hundred fifteen. तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो सैंपल सेलेक्ट किया एडवर्टाइजमेंट का तो एन हमारा वन ट्वेंटी फाइव हो गया। मीन यहाँ पे दिया हुआ है कि average price of a T V three two five zero, तो ये हमारा मीन हो जाएगा और स्टैंडर्ड डेविएशन सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन। तो हमें sixty eight point three percent पे इसका इंटरवल एस्टिमेट निकालना है और ninety five point nine फाइव परसेंट पे इसका स्टैंडर्ड एस्टिमेट इंटरवल एस्टिमेट निकालना है। तो एन हमारा वन टू फाइव, मीन हमारा three two five zero, standard deviation six hundred fifteen. तो स्टैंडर्ड एरर पहले हम लोग निकालेंगे। Standard error equal to standard deviation divided by root n. Friend मैं इसको एस ई मतलब स्टैंडर्ड एरर और एस डी मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन लिखती हूँ, क्योंकि मुझे वो सिग्मा और एक्स ई में काफ़ी कंफ्यूजन होती है। तो अगर आपको ये मेथड ठीक लगता है तो आप इसको फॉलो करो, अदरवाइज आप सिंबल से भी इसको लिख सकते हो। तो A C equal to S D divided by root n equal to हमारा एस डी है सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन, तो हमने इसको six hundred fifteen divided by under root one twenty five लिया। One twenty five is our n, one twenty five का रूट निकाला तो इलेवन पॉइंट एटीन, छः सौ पंद्रह में हमने इलेवन पॉइंट एटीन से डिवाइड किया तो फिफ्टी फाइव। अब सिक्सटी एट पर sixty eight point three percent पे हमें इसका एस्टिमेट इंटरवल निकालना है और ninety five point five percent पे निकालना है। तो फ्रेंड मैंने आपको बताया जैसे पहले सिक्सटी एट में हम वन से स्टैंडर्ड एरर में मल्टीप्लाई करेंगे और नाइन्टी फाइव में टू से करेंगे, तो हमने वही किया है। और उसके बाद हम उसको मीन में प्लस करेंगे, तो मीन हमारा थ्री टू फाइव जीरो है तो हमने थ्री टू फाइव जीरो ले लिया। उसके बाद one into A C, standard error fifty five है तो fifty five into one, fifty five into one, एक में प्लस होगा एक में माइनस होगा। ठीक वैसी तरह यहाँ पे टू इंटू ए सी है तो हम पचपन में दो से गुना करेंगे तो fifty five into two, fifty five into two. अभी इसमें फिफ्टी फाइव ऐड करेंगे, इसमें फिफ्टी फाइव माइनस करेंगे तो three three zero five, three one nine five. इसमें ऐसे ही फिफ्टी फाइव इंटू टू हमारा हंड्रेड टेन आया तो three two five zero plus hundred ten equal to three three six zero, three two five zero minus hundred ten equal to three one four zero. Next देखिए friend question number fourteen. From a population known to have a standard deviation of one point four, a sample of sixty individual is taken. The mean for the sample is found to be six point two. Find the standard error of the mean. Establish an interval estimate around the sample mean using one standard error of the mean. तो फ्रेंड देखिए इसमें हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन वन पॉइंट four हो गया, सैंपल यानी कि n हमारा जो है सिक्सटी हो गया और जो हमारा मीन है सिक्स पॉइंट टू हो गया। तो हमने n equal to sixty, S D equal to one point four और mean equal to six point two लिया। स्टैंडर्ड एरर हम लोग निकालेंगे, S C equal to S D by root n, S D हमारा वन पॉइंट फोर है, एन की वैल्यू हमारी सिक्सटी है तो सिक्सटी का रूट निकालेंगे, one point four divided by seven point seven four equal to zero point one eight is our standard error. उसके बाद बोल रहा है कि establish an interval estimate around the sample mean using one standard error of the mean. तो वन स्टैंडर्ड एरर वही है फ्रेंड, हम वन से गुना करेंगे स्टैंडर्ड एरर में, तो mean plus one into A C, mean minus one into A C. तो six point two is our mean plus one into zero point one eight is our A C और वैसे ए सी सॉरी और six point two minus one into zero point one eight. इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो six point two plus zero point one eight equal to six point three eight, six point two minus zero point one eight equal to six point zero two. अब हम लोग देखेंगे friends question number fifteen.
ये देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे। From population with known standard deviation of one point six five, a sample of thirty two items resulted in thirty four point eight as an estimate of the mean. तो हमारा यहाँ पे standard deviation one point six five और सैंपल यानी एन थर्टी टू और मीन जो है thirty four point one eight. तो स्टैंडर्ड एरर हमें निकालना है, तो N thirty two, mean thirty four point eight, S D one point six five, तो A C equal to S D divided by root N, S D one point six five divided by mean N equal to thirty two, तो under root thirty two, one point six five divided thirty two का root five point six five, इसको इससे डिवाइड किया तो zero point two nine is our standard error. अब सेकंड क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा, compute the internal estimate that should include the population mean ninety nine point seven percent of the time. अब देखिए फ्रेंड यहाँ पे नाइन्टी नाइन से ज़्यादा है तो हम यहाँ पे ए सी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए हमने यहाँ पे किया है mean plus three into A C plus minus, तो पहले प्लस करेंगे, थर्टी फोर पॉइंट एट हमारा मीन था, यहाँ पे देखिए thirty four point eight plus three into zero point two nine is our A C, तो हम ए सी को तीन से गुना करेंगे। वैसे ही thirty four point eight minus three into zero point two nine equal to thirty four point eight plus zero point eight seven, thirty four point eight minus zero point eight seven, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा thirty five point six seven और thirty three point nine three, तो हमारा interval estimate thirty five point six seven से thirty three point nine three तक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, देखिए friend, A company managing the flyover is concerned about the number of cars running the toll gates and is considering altering the toll collection procedure to make it more be cost effective. It randomly sampled seventy-five hours to determine the role of violation. The resulting average violations per hour were seven. If the population standard deviation is known to be zero point nine, estimate an interval that has ninety-five point five percent chance of containing the true mean. Friend देखिए इसमें हमारा n जो है seventy-five हो गया, उसके बाद हमारा जो मीन है एवरेज वायोलेशन सेवन, हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन ज़ीरो पॉइंट नाइन और हमें ninety five point five percent पे इसका एस्टिमेट निकालना है, एस्टिमेट इंटरवल। तो देखिए यहाँ पे n equal to seventy five, S D equal to zero point nine, mean equal to seven, तो A C equal to S D divided by root N, A C हमारा एस डी हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन है और एन सेवेंटी फाइव, इसका रूट लेंगे zero point nine divided by eight point six six equal to zero point one zero. तो at ninety five percent confidence level पे हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे ए सी को, तो mean plus two into A C, mean minus two into A C, तो मीन हमारा सेवन है plus two into A C हमारा जीरो पॉइंट वन जीरो आया है, ये मीन है सेवन, तो seven plus two into zero point one zero, seven plus zero point two equal to seven point zero two, seven minus two into zero point one zero equal to seven minus zero point two, तो ये हमारा आएगा सिक्स पॉइंट एट जीरो। तो हमारा इंटरवल एस्टिमेट हो गया सिक्स पॉइंट एट जीरो से सेवन पॉइंट जीरो टू। अब सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए friend, सेवेंटी नंबर में बोल रहा है C H S managers want to inform potential renters about how much electricity they can expect to use during each month. She randomly select sixty one residents and discover their average electricity usage in August to be eight ninety four kilowatt hours. She believes the variance in usage is about hundred thirty one kilowatt hour square. तो हमारा रैंडमली उन्होंने सिलेक्ट किया सिक्सटी वन, तो एन हो गया sixty one. Average electricity use है एट नाइन्टी फोर, तो मीन हमारा हो गया एट नाइन्टी फोर, वेरिएंस है वन थर्टी वन। तो establish an interval estimate for the average August electricity usage so he can be sixty eight point three percent certain the true population mean lies within this interval. और दूसरा है repeat part A with ninety nine point seven percent certainty. पहले हमको सिक्सटी एट पॉइंट थ्री पे निकालना है फ्रेंड इंटरवल एस्टिमेट, उसके बाद नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन पे निकालना है। तो वेरिएंस हमारा वन हंड्रेड थर्टी वन दिया है, तो मैंने आपको बताया था एस डी निकालने के लिए हम लोग वेरिएंस का अंडर रूट लेते हैं, तो हंड्रेड थर्टी वन का अंडर रूट लिया तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन आया eleven point four five. N जो है सैंपल सिक्सटी वन का लिया था और मीन एट नाइन्टी फोर था, तो standard error equal to S D by root N. S D हमारा इलेवन पॉइंट वन फाइव आया था, वो हमने ले लिया। उसके बाद हमने सिक्सटी वन का रूट लिया जो कि हमारा एन है, तो eleven point four five divided by seven point eight one हमारा स्टैंडर्ड एरर निकल गया वन पॉइंट फोर सेवन। अब यहाँ पे हमने sixty eight point three percent पे और ninety nine point seven percent पे हमारा इंटरवल एस्टिमेट निकाला है। तो सिक्सटी एट पॉइंट थ्री पे स्टैंडर्ड एरर में वन से मल्टीप्लाई होगा, नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन में स्टैंडर्ड एरर से थ्री से मल्टीप्लाई होगा, और एक प्लस और एक माइनस। तो एट नाइन फोर हमारा मीन है, plus one into one point four seven हमारा स्टैंडर्ड एरर आया है। वैसे ही eight nine four plus minus three into one point four seven हमारा ninety nine point seven percent के लिए होगा फ्रेंड्स। तो एट नाइन फोर में हम लोग प्लस माइनस करेंगे वन पॉइंट फोर सेवन और एट नाइन फोर में हम लोग प्लस माइनस करेंगे फोर पॉइंट फोर वन। तो हमारा upper estimate eight ninety five point four seven और lower eight ninety two point five three आएगा sixty eight point three percent के लिए, और eight nine eight point four one highest और eight eight nine point five nine हमारा लोएस्ट एस्टिमेट आएगा ninety nine point seven percent interval estimate के लिए। अब देखिए friend question number eighteen, Given the following confidence level, express the lower and upper limit of the confidence interval for these levels in term of x. ये हमारे fifty four percent, seventy five percent, ninety four percent, ninety eight percent दिए हुए हैं। तो x के वेरिएबल में इनका हमें interval estimate, sorry interval estimate नहीं फ्रेंड्स, कॉन्फिडेंस लेवल हमें यहाँ पे निकालना है। तो कॉन्फिडेंस लेवल का लिमिट मैंने आपको बताया था, देखिए कि इसमें नाइन्टी, नाइन्टी फाइव और नाइन्टी नाइन होता है। नाइन्टी परसेंट पे हम लोग one point six four add minus plus minus करते हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट पे हम लोग वन पॉइंट नाइन सिक्स का ये रेंज है फ्रेंड, मतलब up to ninety percent one point six four plus minus करेंगे, above ninety to ninety five percent हम लोग one point nine six plus minus करेंगे, और नाइन्टी फाइव नाइन्टी नाइन से अबव पे हम लोग two point five eight percent plus minus करेंगे, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे हमारा फिफ्टी फोर परसेंट दिया है, तो फिफ्टी फोर परसेंट में हम लोग plus one point six four और minus one point six four और इंटू ये हमारा स्टैंडर्ड एरर का सिंबल है फ्रेंड्स, तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। इंटू ये ए सी भी हो सकता है स्टैंडर्ड एरर, और x minus one point six four into standard error. Seventy five percent के लिए भी सेम होगा one point six four, ninety four percent के लिए भी सेम होगा वन पॉइंट सिक्स फोर, और नाइन्टी एट परसेंट के लिए फ्रेंड हमारा वन पॉइंट नाइन सिक्स होगा, यानी x plus one point nine six into A C, x minus one point nine six into A C. Nineteen number question friend हमारा थ्योरी क्वेश्चन है। ये देखिए, define the confidence level for an interval estimate. तो हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। Suppose you wish to use a confidence level of eighty percent, give the upper limit of the confidence interval in terms of the sample mean x and the standard error. तो एट्टी परसेंट पे भी वही हो जाएगा फ्रेंड जो मैंने आपको ऊपर बताया है। ये देखिए एटी एट हमारा नाइन्टी से कम होगा तो वन पॉइंट सिक्स फोर हम उसमें प्लस माइनस करेंगे, तो x plus one point six four into standard error upper limit होगा और x minus one point six four into standard error lower lower limit होगा। तो इसमें सिर्फ अपर लिमिट पूछ रहा है, तो ये फर्स्ट वाला हमारा आंसर होगा। अब देखिए friend question number twenty one, question number twenty one है, as each customer enters his barber shop, Shyam yells out the number of minutes that the customer can expect to wait before getting his haircut. The only statistician in town, after being frustrated by Shyam's inaccurate point estimates, has determined that the actual waiting time for any customer is normally distributed with mean equal to Shyam's estimate in minutes and standard deviation equal to five minutes divided by the customer's position in the waiting line. Help Shyam's customer to develop ninety-five percent probability intervals for the following situation. तो फ्रेंड नाइन्टी फाइव परसेंट पे हम लोग प्लस माइनस टू करेंगे, ठीक है। अभी देखिए मैं यहाँ पे सिर्फ आपको दो कंडीशन समझाऊंगी, बाकी तीन आप अपने लेवल पे करिएगा क्योंकि सेम क्वेश्चन है। तो पहला बोल रहा है कि the customer in is second in line and Shyam's estimate is twenty five minutes. तो देखिए हम मैंने यहाँ पे बनाया है, हमारा जो एन का पोजीशन है वो टू है और मीन ट्वेंटी फाइव है, क्योंकि यहाँ ट्वेंटी फाइव मिनट्स बोल रहा है तो मीन हमारा हमारा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव मिनट्स। अब स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए फ्रेंड क्वेश्चन में बोल रहा है कि Standard deviation equal to five minutes divided by the customer position. तो हमने वहीं पे किया, हमने फाइव मिनट्स को कस्टमर पोजीशन हमारा टू है तो हम उसको five divided by two equal to two point five लिया है। स्टैंडर्ड एरर इक्वल टू हमारा होता है standard deviation divided by root n, तो हमने टू पॉइंट फाइव को एन हमारा यहाँ पे टू है तो रूट टू से हमने डिवाइड किया तो वन पॉइंट डबल सेवन आया। अब at ninety five percent confidence level पे हमारा mu plus two into A C हो जाएगा। मीन हमारा है ट्वेंटी फाइव और इसमें हम one point seven seven into two करके ऐड करेंगे तो हमारा twenty eight point five four आएगा। ठीक उसी तरह हम ट्वेंटी फाइव में two into one point seven seven को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा twenty one point four six. ठीक उसी तरह बी क्वेश्चन है, देखिए the customer is third in line and Shyam's estimate is पंद्रह मिनट। तो यहाँ पे हमारा एन का वैल्यू तीन हो जाएगा और मीन का वैल्यू जो है फिफ्टीन हो जाएगा। तो एस डी हम निकालेंगे फाइव बाई एन, तो हमारा फाइव बाई थ्री होगा। फाइव बाई थ्री करने से हमारा एस डी का वैल्यू आएगा वन पॉइंट सिक्स। फिर हम लोग ए सी निकालेंगे, S D divided by root n, तो एस डी हमारा वन पॉइंट सिक्स है, एन हमारा थ्री है, तो one point six divided by root three हमारा आएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन टू। तो ये हमारा स्टैंडर्ड एरर हो गया। अब नाइन्टी फाइव परसेंट पे हम लोग मीन यहाँ पे हमारा पंद्रह है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव था, तो फिफ्टीन में हम लोग two into zero point nine two पहले ऐड करेंगे, फिर फिफ्टीन में से two into zero point nine two minus करेंगे तो हमारा आंसर आएगा सिक्सटीन पॉइंट एट फोर और लोअर लिमिट आएगा थर्टीन पॉइंट वन सिक्स। और इसी तरह से फ्रेंड आप लोग सी डी और ई भी करिएगा, सेम क्वेश्चन है इसलिए मैं इसको यहाँ पे नहीं करवा रही हूँ। अब हम लोग देखेंगे ट्वेंटी टू, ये रहा ट्वेंटी टू। चलिए फ्रेंड ट्वेंटी टू करते हैं। A social psychologist surveyed hundred fifty top graduate student and found that forty two percent of them were unable to add fractions correctly. To estimate the standard error of the proportion, construct a ninety-nine percent confidence interval for the true proportion of graduate students who cannot correctly add fraction. Friend ये जो हमने एन पी क्यू करके बनाया था, क्योंकि यहाँ पे प्रपोर्शन की बात हो रही है तो प्रपोर्शन में हम लोग एन पी क्यू वाला जो हमारा फॉर्मूला था उससे हम करेंगे। तो यहाँ पे एन हमारा हंड्रेड फिफ्टी है देखिए, और पी और क्यू जो होता है फ्रेंड हमेशा इन दोनों का सम जो है वो वन होता है। बुक में हमने थ्योरी पोर्शन में देखा था। तो पी यहाँ पे फोर्टी टू परसेंट बोल रहा है, पी मतलब सक्सेस और क्यू का मतलब फेलुअर। तो यहाँ पे देखिए कि फोर्टी टू परसेंट जो है वो करेक्टली है फ्रैक्शन, तो हमारा पी का वैल्यू हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर टू और वन में से हम zero point four two minus करेंगे तो हमारा क्यू का वैल्यू आ जाएगा जो कि है जीरो पॉइंट फाइव एट। अब हम मीन निकालेंगे, मीन का फॉर्मूला होता है एन इंटू पी, तो एन हमारा है हंड्रेड फिफ्टी और पी है हमारा जीरो पॉइंट फोर टू, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा मीन आ गया सिक्सटी थ्री। स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का फॉर्मूला है under root N P Q, तो n है हंड्रेड फिफ्टी, p है ज़ीरो पॉइंट फोर टू और q है ज़ीरो पॉइंट फाइव एट। तीनों को मल्टीप्लाई करके उसका अंडर रूट निकालेंगे तो हमारा वैल्यू आएगा सिक्स पॉइंट ज़ीरो फोर। अब स्टैंडर्ड एरर निकालेंगे। स्टैंडर्ड एरर निकालने का फॉर्मूला है under root P into Q by N. तो हमारा P है zero point four two, Q है ज़ीरो पॉइंट फाइव एट, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हंड्रेड फिफ्टी से डिवाइड करेंगे, उसके बाद इसका अंडर रूट निकालेंगे तो हमारा आंसर होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। अब निन्यानवे परसेंट पे कॉन्फिडेंस लेवल निकालना है फ्रेंड, कुछ नहीं है, mean plus three into S E. यहाँ पे हम स्टैंडर्ड एरर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि निन्यानवे परसेंट कॉन्फिडेंस लेवल है, और एक बार प्लस करेंगे एक बार माइनस करेंगे। तो हमारा मीन है सिक्सटी थ्री, देखिए यहाँ पे हमने निकाला है mean sixty three plus three into standard error zero point zero four आया है तो three into zero point zero four और sixty three minus three into zero point zero four, तो sixty three plus zero point one two, sixty three point one two is our upper limit and sixty three minus zero point one two, sixty two point eight eight is our lower limit. Question number twenty three हम लोग देखेंगे। ये देखिए question number twenty three. और computer store that buys wholesale untested computer chips is considering switching to another supplier who would provide tested and guaranteed chips for a higher price. In order to determine whether this is a cost-effective plan, Pascal must determine the proportion of faulty chips that the current supplier provide. A sample of two hundred chips was tested and of these five percent were found to be defective. तो अभी फ्रेंड यहाँ पे हमारा N हो गया टू हंड्रेड और P हो गया हमारा फाइव परसेंट यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो अभी standard error of the proportion हमें निकालना है और अट्ठानवे परसेंट कॉन्फिडेंस लेवल पे हमारा उसका इंटरवल एस्टिमेट निकालना है। तो देखिए n हमारा two hundred, P equal to zero point zero five, तो Q हमारा हो जाएगा वन में से हम zero point zero five minus करेंगे तो zero point nine five. Mean हमारा n into P, तो टू हंड्रेड हमारा n है, P हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो टेन। स्टैंडर्ड डेविएशन निकाले तो रूट पी क्यू एन, तो P हमारा n sorry N P Q, N हमारा टू हंड्रेड, P हमारा zero point zero five, Q हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव, तीनों को मल्टीप्लाई करके अंडर रूट निकाला तो थ्री पॉइंट ज़ीरो एट। फिर स्टैंडर्ड एरर निकालेंगे। स्टैंडर्ड एरर का हमारा फॉर्मूला है under root P into Q by N, तो P into Q हमारा P है zero point zero five, Q है ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव, दोनों को मल्टीप्लाई करके N हमारा टू हंड्रेड है, इससे हम डिवाइड करेंगे, उसके बाद इसका अंडर रूट निकालेंगे तो हमारा वैल्यू आएगा zero point zero one five. अब ninety eight percent confidence level पे हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे हम स्टैंडर्ड एरर में, तो mean plus two into standard error हम निकालेंगे, तो मीन है हमारा टेन प्लस टू इंटू हमारा स्टैंडर्ड एरर आया है zero point zero one five, तो zero point zero one five से हम प्लस करेंगे, सॉरी टू में मल्टीप्लाई करके टेन में प्लस करेंगे और यहाँ पे हम टेन में माइनस करेंगे, तो हमारा आंसर आएगा, अपर लिमिट आएगा ten point zero three, lower limit आएगा नाइन पॉइंट नाइन सेवन। और फ्रेंड हम लोग हमारा लास्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि है twenty four.
The owner of the home loan company randomly surveyed hundred fifty of the company's three hundred three thousand accounts and determined that sixty percent were in excellent standing. Find a ninety-five percent confidence interval for the proportion in excellent standing. Based on part A, <clears throat> what kind of interval estimate might you give for the absolute number of account that meet the requirement of excellence keeping the same ninety-five percent confidence level? <coughs> Friend, इसमें हमारा N जो कैपिटल N है, क्योंकि यहाँ एक पूरा प्रोपोर्शन से एक सैंपल लिया गया है, तो टोटल अकाउंट थ्री थाउजेंड है, उसमें से हंड्रेड फिफ्टी उसने सैंपल थ्री थाउजेंड अकाउंट में हंड्रेड फिफ्टी सैंपल का सर्वे किया गया है, तो हमारा कैपिटल N हो जाएगा थ्री थाउजेंड और स्मॉल n होगा हंड्रेड फिफ्टी, और P हमारा सिक्सटी परसेंट है तो ये जीरो पॉइंट सिक्स जीरो होगा। देखिए N capital N three thousand, small n hundred fifty, P zero point six zero, Q is equal to zero point four zero. अब मीन निकालेंगे। मीन का हमारा फॉर्मूला है n into P, तो hundred fifty multiplied by zero point six zero equal to ninety is our mean. उसके बाद हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे, under root N P Q, N hundred fifty, P zero point six zero, Q zero point four zero, तीनों को मल्टीप्लाई करके अंडर रूट निकालेंगे तो थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का अंडर रूट सिक्स, तो six is our standard deviation. फिर हम स्टैंडर्ड एरर निकालेंगे। स्टैंडर्ड एरर निकालने का फॉर्मूला है P into Q divided by N, तो P का वैल्यू है zero point six zero multiplied by zero point four zero divided by hundred fifty, दोनों को मल्टीप्लाई किया zero point two four divided hundred fifty, zero point zero zero one six का अंडर रूट हमने निकाला तो हमारा स्टैंडर्ड एरर का वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो अब ninety five percent confidence interval पे हमें निकालने के लिए बोल रहा है, तो हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे स्टैंडर्ड एरर को और मीन में प्लस माइनस करेंगे, तो ninety plus two into zero point zero four, ninety minus two into zero point zero four, zero point zero four हमारा स्टैंडर्ड एरर है फ्रेंड, और नाइन्टी जो है हमारा मीन है। ये देखिए यहाँ पे हमने मीन निकाला है नाइन्टी। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा अपर लिमिट आएगा ninety point zero eight, lower limit आएगा eighty nine point nine two. अब ये तो हमने स्टैंडर्ड एरर जो निकाला फ्रेंड, ये पॉपुलेशन का निकाला। अभी यहाँ पे स्टैंडर्ड एरर सैंपल का निकालने के लिए बोल रहा है हमें बी में, ठीक है। तो हम लोग इसको देखिए निकालें यहाँ पे, इसका फॉर्मूला होता है standard sorry standard deviation divided by root N multiplied by capital N minus N divided by capital N minus one. तो हमारा सिक्स है स्टैंडर्ड डेविएशन, देखिए हमने निकाला है six divided by twelve point two four, हमारा एन जो है हंड्रेड फिफ्टी, हंड्रेड फिफ्टी का आप स्क्वायर रूट करेंगे तो ट्वेल्व पॉइंट टू फोर आएगा। ये यहाँ पे लिखा है फ्रेंड, देखिए six divided by hundred fifty into capital N हमारा थ्री थाउजेंड है minus small n hundred fifty, capital N three thousand minus one, तो six by twelve point two four, hundred fifty का square root twelve point two four हुआ, मल्टीप्लाइड बाई थ्री थाउजेंड में से हंड्रेड फिफ्टी माइनस करेंगे तो टू एट फाइव जीरो, और थ्री थाउजेंड में से वन माइनस करेंगे तो टू ट्रिपल नाइन।
उसके बाद सिक्स को हमने टू एट फाइव जीरो से मल्टीप्लाई किया तो one seven one double zero और ट्वेल्व पॉइंट टू फोर को टू ट्रिपल नाइन से मल्टीप्लाई किया तो three six seven zero seven point seven six. इसको इससे डिवाइड किया तो हमारा जो स्टैंडर्ड एरर ऑफ सैंपल आया जीरो पॉइंट फोर सिक्स आया है। और फ्रेंड इसको भी दे रहा है ninety five percent confidence level पे निकालना, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको मीन में जो हमारा ये स्टैंडर्ड एरर आया है जीरो पॉइंट फोर सिक्स, इसको टू से मल्टीप्लाई करके मीन में एक बार ऐड करना है और एक बार माइनस करना है, तो हमारा नाइन्टी फाइव परसेंट पे sample standard error of sample का इंटरवल एस्टिमेट आ जाएगा। तो इसके साथ ही हमारा जो भी मैकमिलन के बुक में क्वेश्चन दिया हुआ था फ्रेंड न्यूमेरिकल्स का, वो सारे हमने यहाँ कवर कर लिए। और इन फ्यूचर अगर और भी मुझे क्वेश्चन मिलेगा तो मैं वो आपको कोशिश करूँगी प्रोवाइड कराने के लिए। तो तब तक के लिए keep watching our channel and thank you for watching friends.